बीते दिन 73 साल की महिला की हुई थी हत्या महिला की लास के पास टूटी माला और रोटिया मिली थी पुलिस को इंतजार है पोस्ट मार्टम रिपोर्ट कर थी हत्यारों का नहीं लगा कोई सुराब बैकुन पुर्थाने के मुरियारी गाउं का था मामला बीते दिनों मुरियारी गाउं में रहने वाली अकेली व्रत महिला की संदिक परिशिश्यों में लाश मिली थी महिला गाउं में अकेली रहती थी महिला की एक बेटी थी उसकी शादी भोपाल में हुई थी महिला के घर के आसपास रहने वाले लोग ही उसकी देख भाल किया करते थे महिला के पती की पहले ही मौत हो गई थी लड़की के अलाबा उसका कोई नहीं था लड़की की शादी उसने भोपाल में की थी घर में अकेली रहने वाली थी महिला फिलाल सूत्र बता रहे हैं महिला की रात में किसी ने दम घोट कर हत्या कर दी इरादा उसका चोरी का भी हो सकता है महिला के शव के पास महिला के गले में मोतियों की माला तूटी हुई पड़ी मिली थी वहीं बगल में ताजा बना हुआ खाना भी रखा था माना जारा महिला ने खाना बनाया होगा खाने की त्यारी कर रही होगी उसी दोरान किसी ने उसकी गला दबा कर हत्या कर दी हाला कि पुलिस को इंतजार है पोस्ट मार्टम रिपोर्ट का उसके बाद ही पुलिस पुकता तरीके से कुछ कहने की इस्थित्म होगी फिलाल पहली नजर में पुलिस ऐसा ही कुछ मान कर चल रही है मौके पर FSL की टीम को बुलाया गया डाग स्कॉाइट की टीम भी मौके पर पहुँची थी सुबह जब आसपास के लोग सोकर उठे लेकिन व्रद महिला नहीं उठी तो पड़ोसियों को संदेग हुआ पुलिस को सुचना दी गई पुलिस हत्या का मामला दर्ज कर आरोपियों की तलास में जुट गई है आईए सुनते हैं इस मामले को लेकर एडिस्नल स्पी अनिल सून कर क्या कुछ कह रहे हैं आप भी सुएं बैकुनपुर में एक पार्वती सेन मुड़ियारी गाओं में रहती थी इसकी एक बेटी थी जो बोपाल में शादी के बाद वही रह रही है और ये अकेले यहां गाओं में रहती थी उनके आसपास कुछ कुछ बाव फैमिली का मकान है वही लोग उनकी देखभाल करते थे वह अकेले अखी महिला लगभग उस पार्वती जो है तेहतर वर्ष के आसपास है खल सुबह वो जब घर में बाहर देखी नहीं कुछ महिलाएं अंदर उस उत्ता बस गई तो देखा थो वो उनकी डेड बॉडी जो है चार भाई की बगल में पड़ी वी थी पास में जो है चूडे में खाने खाद्यपजार थी जो है बनाया हुआ रखा हुआ थी और इसके गले से जो मोटी की माला है वो तूटी वी थी इसकी शूजना पुलिस को मिली है पुलिस तत्काल घटना इस तल पे गई है फैसल टीम पहुंची है इंगर्प्रिंट के एक्सपर्ट्स पहुंचे है और दाव स्कार्ड भी पहुंचा है घटना थोड़ा संदिक प्रतित हो रही है अभी मर्ग कायम किया गया है मर्ग की अजय कर भी मर्ग किया है